Hi everyone, welcome to digital GK classes. So CDP की क्लास में आप सभी का welcome है और आप सभी को मैं बताना चाहूँगी कि डेली आपकी क्लासेस होती हैं। प्लेलिस्ट बना हुआ है cdp का प्लस मैथ्स का और ईवीएस का, सबका अलग अलग प्लेलिस्ट बना हुआ है CTET JULY 2023 के नाम से, तो प्लीज़ आप वो ज़रूर देखें। सुबह 10 बजे आपकी मैथ की क्लास हुई है, 2 बजे आपकी cdp की होती है और 4 बजे आपकी ईवीएस की होती है। अभी हम जो है जितने भी साइकोलॉजिस्ट हैं, मैंने पियाजे का करा दिया है, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग एंड गार्डनर, जो भी इंपॉर्टेंट थ्योरी है जो कि आप इसके लिए किसी का कोर्स लेते हैं तो वो मैं आपको अपने ही चैनल पे फ्री में करा दूंगी, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हाँ, आप लोग अपने दोस्तों को शेयर नहीं करते हो, प्लीज़ शेयर करें। टेलीग्राम इंस्टाग्राम का भी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहाँ भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए आज की भी क्लास हम स्टार्ट करते हैं। अभी जो 23 में आपका ऑनलाइन पेपर था वही है, ठीक है। देखिए तो जैसा कि आपको क्वेश्चन दिख रहा है कि विभिन्न सजातीय समूहों से संबंधित विद्यार्थियों से युक्त कक्षा में एक अध्यापिका को क्या करना चाहिए। अब सजातीय समूह का क्या मतलब होता है तो आपने ऊपर पढ़ ही लिया होगा, जिसमें क्या होते हैं, in class comprising students from different ethnic groups, ठीक है। It is important to, जो डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स होते हैं ना, उनके लिए क्या चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट होगी, एक टीचर को क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आपने पढ़ लिया होगा पूरा क्वेश्चन, चलो ऑप्शन पढ़ते हैं, अभी आपको समझ में आ जाएगा क्या पूछ रहा है ये। विभिन्न संजाति समूहों से आपको ध्यान रखना कि इसको ध्यान में रख के ही आंसर बताना है। पहला क्या लिखा है कि विद्यार्थियों को समान संजातीय संजातियों के आधार पर वर्गीकृत, देखो ये वर्गीकृत होता है ना अपने आप में नेगेटिव है, हमको बच्चों को अलग नहीं करना है, हमको उनको बांटना नहीं है। ऐसी चर्चाएं सुसाधित करनी चाहिए जिनसे विविधता के प्रति स्वीकृति और सम्मान हो। यस, देखिए देखिए अगर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बच्चे होते हैं तो आपको उन सभी को जो है समान स्वीकृति देनी है, ओके, उनको रिस्पेक्ट देना है। और यही यहाँ पर पूछ रहा था संजातीय समूह, डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स, आपके क्लास में आप पढ़ाते हो वहाँ पर अलग अलग स्टेट के बच्चे होंगे, अलग अलग उनका कल्चर होगा, उनका रिलीजन अलग होगा, उसे ही बोलते हैं कि अलग अलग डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स के बच्चे रहेंगे। तो आप क्या करो, उन सभी विविधताओं को, जो डाइवर्सिटी है, आप उसको एक्सेप्ट कीजिए और उनको रिस्पेक्ट देना है, ये एकदम सही है। प्रभुत्ववादी संस्कृति पर आधारित मानकीकृत पाठ्यक्रम कहीं पर भी आएगा वो ऑप्शन आपका हमेशा गलत होगा। हमको कोई चीज़ स्टैंडर्डाइज्ड नहीं करना है, ठीक है, कि आपने फिक्स कर दिया है, गलत है। विद्यार्थियों के बीच व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर कोई ध्यान नहीं देना, ये तो एकदम से गलत है, तो दूसरा सही है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक करें आप सब। चलिए अब ये क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए लिखा है कि आपका जो स्कूल है ना वो विभिन्न सुविधाओं की पहुंच पाने के लिए सीढ़ियों, दरवाजों और दूसरे वास्तुकला संबंधित स्वरूपों द्वारा पैदा की गई बाधाओं को दूर करने के लिए अपनी आधारभूत संरचनाओं में सुधार कर रहा है।
ऐसा करके स्कूल क्या करना चाह रहा है? अच्छा, आप, मैं आपको बताऊंगी, कोई भी बच्चे जो हैं स्टूडेंट्स होते हैं, डिसेबिलिटीज़ होते हैं, उनको चलने में दिक्कत होती है, तो आजकल स्कूलों में ना ऐसा रैंप बनाया जाता है ताकि बच्चों को सीढ़ियाँ ना चढ़ना पड़े, वो रैंप पे आराम से चढ़ सकें। तो ये सारी सुविधाएं प्रोवाइड की जा रही है, दरवाजों से लेकर कोई भी चीज़ हो जो बच्चों को देखकर प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि कोई भी उनको बाधा ना हो, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, ऐसा स्कूल, ये तो स्कूल बहुत अच्छा काम कर रहा है, क्या ये मुख्य धारा है? बहिष्करण तो बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि देखो आपके स्कूल में एक नॉर्मल बच्चा भी आएगा और एक ऐसा बच्चा आएगा जिसको जो थोड़ा सा उसको मतलब फिजिकली जो है उसको दिक्कत होगी, चाहे वो चढ़ने में, चाहे क्लास में बैठने में। बट आपने क्या किया, आपने जो एकदम बच्चा फिट है, दूसरा बच्चा जो थोड़ा सा डिसेबल है, आपने सभी को एक साथ, मतलब एक साथ रखने की कोशिश की है कि कोई भी बाधा हो बट हम सभी को एक साथ ही रखेंगे, एक साथ पढ़ाएंगे। इसको सिंपल सा बोलते हैं समावेशन, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं इंक्लूसिव, इंक्लूजन, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के लिए होता है समावेशन। चलिए अगला क्वेश्चन, अब देखिए क्या लिखा है, क्षीण दृष्टि मतलब लो विजन। कुछ बच्चों को थोड़ा सा कम दिखाई देता है, लो विजन वाले ऐसे बच्चे होते हैं जो कि उसे जूझ रहे हैं। तो ऐसे बच्चों के समायोजन के लिए मतलब इंक्लूजन के लिए एक अध्यापक को क्या देने से बचना चाहिए? तो इन चारों में से जो नेगेटिव होगा ना वही सही होगा। एक तो बच्चे को पहले ही दिखने, देखने में दिक्कत हो रही है, तो इन चारों में से कौन सा चीज़ गलत है, बचना है ना आपको। दृश्य अव्यवस्थित नोट्स, आवर्धक लेंस, बड़े आकार में छपी पाठ्य पुस्तकें, ये तो एकदम से अब जिस बच्चे को हल्का मतलब थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा है तो बड़े बड़े अक्षर वाले आप उनको देंगे, ये एकदम सही है। स्पर्शनीय मतलब टैक्टाइल, जिसको बच्चा टच करके कर सके, ये तो एकदम सही है। अब आप सोचोगे कि इस पहला दूसरा तो हमें हिंदी ही नहीं समझ में आ रहा है, तो दिखा देती हूँ इंग्लिश भी। देखिए देखिए इसमें लिखा है कि प्रोवाइडिंग मैग्नीफाइंग ग्लास। अब बच्चे को दिख नहीं रहा है छोटी छोटी चीजें, तो मैग्नीफाइंग ग्लास है तो ऑब्वियस ही बात है बच्चा देख लेगा, है कि नहीं। बट आपने क्या कर दिया, आपने बच्चों को अव्यवस्थित नोट्स दे दिया। एक तो वैसे इसको देखने में दिक्कत आ रही है, आपने क्लटर्ड नोट्स दे दिए हैं, गिविंग विजुअली क्लटर्ड नोट्स, इससे तो बच्चों को दिक्कत आएगी, आपको इससे बचना है क्योंकि बच्चा क्या है, लो विजन वाला है। तो पहला हमारा सही हो जाता है। तो हमें क्या चीज़ें करने से बचना है, तो हमें जो है अव्यवस्थित नोट्स, जो दृश्य अव्यवस्थित नोट्स होते हैं, क्लटर्ड जो नोट्स होते हैं, उससे हमें बचना है। ओके, चलिए एडीएचडी का फिर से क्वेश्चन है, हर शिफ्ट में रिपीट कर रहा है, देखते हैं। चलिए देखिए, जो अवधान न्यूनता अतिक्रियाशीलता, अटेंशन डेफिसिट, जो एडीएचडी है, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, ऐसे बच्चे, मैंने आपको पहले बताया है, जिस भी बच्चे को एडीएचडी होता है वो कोई भी काम जो है एक या दो घंटे तक लगातार नहीं कर पाता है, उसको बैठकर पढ़ने में भी बड़ी दिक्कत होगी, कंसंट्रेशन पावर उसका बहुत कम होता है, वो दो मिनट एक मिनट बैठ जाए मुश्किल से, समझ लो वही जैसे आपने छोटे बच्चों को देखा है ना, क्या छोटे बच्चे को आप दे देते हो काम करने के लिए, वो तुरंत मतलब एक सेकंड करेगा बच्चा, फिर उसको तुरंत दूसरी कोई चीज़ चाहिए। ये तो मैं एग्जाम्पल बता रही हूँ, ऐसा बड़े बच्चों में होता है।
तो ऐसे विद्यार्थियों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो एडीएचडी वाला बच्चा है, ठीक है, अब इन चारों में से कौन सा ऐसा पॉइंट है जो कि उसके संबंध में गलत चीज लिखी हुई है, तो चलिए देख लेते हैं। पहला लिखा है कि उन्हें किसी एक कार्य में लंबे समय तक एकाग्र रहने में अक्सर मुश्किलें होती हैं। ऑब्वियस सी बात है, ये तो मतलब उसका विशेषता है। वे अक्सर वस्तुओं को कुलबुलाते रहते हैं और वे बेचैन दिखते हैं। यस, ये भी होता है, मतलब क्योंकि एक तो उनका अटेंशन पावर बहुत कम होता है, अटेंशन एडीएचडी में, ठीक है। वे किसी कार्य पर काम करते हुए बहुत आसानी से विचलित हो जाते हैं। जी हाँ, उनको आप एक काम दोगे ना, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। ये जैसे कुछ बच्चों को देखना, आप दो से चार घंटे लगातार बैठे रह जाते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत जल्दी जो है विचलित हो जाएंगे, ये भी एकदम सही लिखा है। उनकी काफ़ी लंबी और स्थिर अवधान अवधि होती है, मतलब वो काफ़ी लंबे समय तक बैठ के पढ़ सकते हैं, काफ़ी लंबे समय तक अटेंशन कर सकते हैं। ये तो एकदम गलत है, वो दो मिनट भी बैठ जाए ढंग से वही बहुत है। तो इस ये चीज़ गलत लिखी है और गलत वाला पूछा था कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं, एक स्कूल में एक प्रतिभावान विद्यार्थी को, मतलब काफ़ी अच्छा है पढ़ने में, कुछ श्रेणियां छोड़कर सीधे उच्च श्रेणी में, मतलब कि उसको सीधे क्लास फाइव से ना क्लास नाइन में उसको मान लीजिए प्रमोशन कर दिया, मतलब क्लास नाइन में उसको डाल दिया। ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ होता है कि उनको एक दो क्लास जो है आगे बढ़ा देते हैं। तो प्रतिभावान विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए इस स्कूल में किस उपागम का इस्तेमाल किया गया है? तो आखिर में कौन सा उपागम का इस्तेमाल किया गया है कि कोई भी प्रतिभावान जो विद्यार्थी होगा हम उसको आगे जो है प्रमोट कर देंगे, तो वो किया गया है त्वरण, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं एसिलरेशन। ठीक है, इंग्लिश का भी देख लीजिए, जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एसिलरेशन। एसिलरेशन को हिंदी में त्वरण बोलते हैं। देखिए इसका क्या मतलब है, एसिलरेशन का मतलब होता है ना वेरी इंटेलिजेंट, मतलब कि वो काफ़ी बच्चा जो है पढ़ने में अच्छा है, और एसिलरेशन का ही मतलब यही होता है। ठीक है, समृद्धिकरण, प्रोत्साहन थोड़ी दिया जा रहा है या सिंथेसिस थोड़ी ना हो रहा है, उसको तो पदोन्नत किया जा रहा है। और जब भी पदोन्नत करते हैं तो वहां पर जो है क्लास, जो स्कूल है ना, वो अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए त्वरण का इस्तेमाल करते हैं। किस उपागम का? त्वरण का, एसिलरेशन का, क्योंकि इसका मतलब होता है कि जो भी बच्चा इंटेलिजेंट होगा उस, उसको उस क्लास में क्यों रखेंगे। मान लो फाइव क्लास का बच्चा है, वो एट क्लास तक का मैथ के क्वेश्चन, साइंस के क्वेश्चन कर ले रहा है, तो फिर उसको आगे प्रमोट करना भी चाहिए, और ये होता है एसिलरेशन में पहला। चलिए अब ये देख लेते हैं, अर्थपूर्ण अधिगम मतलब मीनिंगफुल। कक्षा में एक ऐसी संस्कृति विकसित करनी चाहिए जहां विद्यार्थियों को बहुत अधिक अवसर मिले, जहां पे बहुत अच्छे से अर्थपूर्ण अधिगम है, मतलब बच्चों को समझ में आ रहा है सारी चीज़ें, तो कौन से अवसर मिलने चाहिए? क्या वो एक दूसरे से कंपटीशन करें ज्ञान का निर्माण करने में, तथ्यों को रटने में? ये तो एकदम गलत। निष्क्रिय वर्ड भी गलत, जो लोग स्टार्टिंग से क्लास देख रहे हैं उन्हें समझ में आ जाएगा। निष्क्रिय का मतलब पैसिव होता है, ये तो एकदम गलत हो जाएगा। अब सबसे अच्छा क्या होता है, जहां पर भी ना अधिक अर्थपूर्ण अधिगम होता है ना, वहां पर ज्ञान का निर्माण करने का अवसर ज्यादा मिलता है। कंस्ट्रक्टिविस्ट हमेशा पॉजिटिव वर्ड है, याद रखना। कहीं पर भी कंस्ट्रक्ट नॉलेज आएगा ना, वो हमेशा सही होगा, क्योंकि ये अपने आप में बहुत ही अच्छा पॉजिटिव टैग वर्ड है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दूसरा इसमें सही हो जाता है। चलिए अब ये देख लेते हैं, विद्यार्थियों को बनने के लिए सुसाधित करना चाहिए। इन चारों में से क्या बनने के लिए? स्वतंत्र विचारक, आश्रित मतलब किसी पे डिपेंड हो जाए, गलत। निष्क्रिय, अभी मैंने आपको बताया है गलत वर्ड है। उच्च श्रेणी के प्रतिद्वंदी, ये भी गलत है कि आप हाई कॉम्पिटिटर्स, हमको बच्चों को कंपटीशन करना थोड़ी ना सिखाना है, हमको बच्चों को जैसे कि गोल ओरिएंटेड लर्निंग देनी है, मास्टर और मतलब किसी एक चीज़ में मास्टर करना है, हमको कंपटीशन नहीं सिखाना है। हमको बच्चों को किसके लिए सुधार सुसाधित करना चाहिए, तो स्वतंत्र विचारक, इंडिपेंडेंट हो बच्चा, अपनी सोच सके, अपनी सोच को लेकर, ठीक है। देखिए इंडिपेंडेंट थिंकर्स के लिए हमको बच्चों को सुसाधित करना चाहिए, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए अब एजर्शन एंड रीजन, देखिए इसमें क्या लिखा है कि शुरुआती उम्र से ही हमारा मस्तिष्क वास्तविक संस, संस्कार सांसारिक सांसारिक परिवेशों से जुड़ी विषय वस्तु को सीखने में सक्षम होता है। यस, बच्चा जैसे ही, बच्चा तो नौ महीने जब माँ के अंदर गर्भ में रहता है तभी से बहुत सारी चीज़ें सीख लेता है। आपने अभिमन्यु की कहानी तो सुनी ही होगी, है कि नहीं। तो बच्चा जो है, बच्चे का जो मस्तिष्क होता है ना, वो वास्तविक संस्कारिक सांसारिक परिवेशों से जुड़ी विषय वस्तु को सीख, सीखने में सक्षम होता है स्टार्टिंग से ही। ये तो आप चाइल्ड डेवलपमेंट में बहुत डिटेल में पढ़े ही होंगे, है कि नहीं। ये एकदम सही है। बट इसका रीजन आपको देखना है कि प्राथमिक स्तर पर विद्यालयों को अमूर्त विषय वस्तु और पुस्तकीय अधिगम पर बल देना चाहिए, ये एकदम गलत है। वन टू फाइव का बच्चा है, आप उसको अमूर्त पढ़ा रहे हो, बच्चा वैसे भी तर्क नहीं लगा सकता है, उसके सामने कोई चीज़ रख दो, हटा दो, बच्चा बहुत जल्दी भूल भी जाता है। तो ये तो एकदम गलत है। अमूर्त नहीं, हमको मूर्त रखना चाहिए। पहली बात विषय वस्तु, और आप एकदम टेक्स्ट बुक वाले पे ही फोर्स कर रहे हो। बच्चों को तो प्राथमिक में एक्टिविटी के द्वारा सिखाते हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट मेथड का हम यूज करते हैं। जितना ज़्यादा हो सके आप बच्चों को एक्टिविटी में इन्वॉल्व करिए, स्टोरी सुनाइए, पोएम सुनाइए गाने के माध्यम से। तो ये तो एकदम गलत है। बहुत अच्छे से समझा दिया है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। बस ए सही है, ये हमारा गलत है, ठीक है। चलिए ट्वेंटी फोर। अच्छा, ऐसे क्वेश्चंस ना इस बार एग्जाम में बहुत आए हैं, ये देख लो एजर्शन रीजन वाले, तो ध्यान रखें, ठीक है। चलिए अब ये हमारा अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर। देखिए इसमें क्या लिखा है कि अधिगम अधिक प्रभावशाली होता है जब, कब होता है अधिगम? जब विषय वस्तु अधिक जटिल हो, एकदम से गलत है। जटिल क्यों रखना है बच्चों को, तो हमको आसानी से समझाना है। अध्यापक का शिक्षा शास्त्र जो है व्यवहारात्मक हो, मतलब बिहेवियर, बिहेवियर वाला हो। अधिगम लक्ष्य जो है परीक्षा केंद्रित हो, परीक्षा पे हमको फोकस ही नहीं करना है, परीक्षा का डर नहीं लाना है बच्चों में, गलत है।
अधिगम का स्वभाव जो है वो प्रयोगात्मक हो, और यही आपका सही होगा। जितना ज़्यादा जो आप पढ़ा रहे हो ना बच्चों को वो एक्सपेरिमेंट वाला होगा उसका नेचर, क्योंकि एक्सपेरिमेंट में क्या होगा ना कि बच्चा खुद करके सीखेगा, और इन तीनों में बच्चा खुद करके नहीं सीख रहा है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर फोर सबसे बेस्ट है। तो क्या होना चाहिए, it is experiential in nature, ठीक है ना। चलिए अब ये क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, रीना एक दी गई समस्या के समाधान हेतु कोई उसको प्रॉब्लम दी गई है, अब इसके समाधान हेतु उसी इसी समस्या से मिलती जुलती समस्याओं को उद्दित कर रही है, फाइंड कर रही है कि मतलब कि मान लो उस आपको मैंने ये प्रॉब्लम दे दिया कि इसका सोल्यूशन लाओ, तो आप क्या करोगे, सोचोगे ना कि इसी के मिलते जुलते जो है कोई समस्या होगी, इसी से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो ये क्या तरीका है, ये समस्या समाधान युक्ति का कौन सा इस्तेमाल कर रही है वो? क्या वो निगमन, निगमन में तो नियम होता है, ये होगा? बिल्कुल भी नहीं, निगमन थोड़ी कर रही है वो। अनुरूपक सोच, अनुरूपक होगा क्योंकि एक प्रॉब्लम आपको मैंने दिया तो आप इसी से मिलता जुलता जो है सोचेंगे, तो ये आपकी अनुरूपक सोच ही होगी। प्रकार्यात्मक होगा नहीं, ना ही स्मृति सहायक विधियां नहीं हो, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट हो जाता है। इंग्लिश में भी एक बार समझा देती हूँ। देखिए रीना ने क्या किया, similar kind of problems to find the solution for a given problem. एक प्रॉब्लम मैंने आपको दिया, इसको सॉल्व करो, तो आपने इसी से मिलता जुलता जो दूसरे प्रॉब्लम होंगे उसको देखा कि हम इससे इसको इस स्ट्रैटेजी से इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व कर दूंगा या कर दूंगी। तो आपने क्या यूज किया है, हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस में तो हम कल्पना करते हैं, ये होगा नहीं। आपने क्या किया, आपने एनालॉजिकल थिंकिंग यूज की। एनालॉजिकल का मतलब होता है कि इसी के समरूप में, जैसे कि एनालॉजिकल आपने देखा होगा ना मैथ में भी बहुत क्वेश्चन पूछता है। फंक्शनल फिक्स्डनेस लिख दिया है, हमको कोई चीज़ फिक्स्डनेस नहीं करनी है। न्यूमोनिक्स तो बिल्कुल भी नहीं होगा, न्यूमोनिक्स में तो हम वैसे भी शॉर्ट फॉर्म बनाते हैं, यहाँ तो हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। तो इसका होगा option number two analogical thinking. जब भी आप मिलते जुलते चीज़ें ढूंढने की कोशिश करते हैं ना तो उसको बोलते हैं अनुरूप। दूसरा सही हो जाएगा। फिर से एजर्शन रीजन, एक ही शिफ्ट में देखिए कितना पूछा है। एक अध्यापिका को विद्यार्थियों द्वारा की गई त्रुटियों पर कोई ध्यान नहीं देना चाहिए। ये तो ब्लंडर है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। बच्चे जो गलती करते हैं ना उससे वो सीखते भी हैं, हमको इग्नोर नहीं करना है उनको। और इसका तर्क देखो क्या लिखा है कि त्रुटियों अधिगम का, त्रुटियों का अधिगम प्रक्रिया में कोई महत्व नहीं होता है। एकदम गलत। त्रुटियों का बहुत इंपॉर्टेंस है, इससे आपको बता, पता चलता है कि बच्चा किस डायरेक्शन में सोच रहा है। दोनों एकदम गलत है, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अब ये देखिए, बस एक लिख दिया विद्यालयों को, बाकी आपको सोचना है। विद्यालयों को अब पढ़ लेते हैं क्या है। विद्यार्थियों की भावनात्मक, विद्यालयों को विद्यार्थियों की भावनात्मक स्थितियों को अनदेखा करना चाहिए, यहीं पे गलत। अनदेखा क्यों करोगे, बच्चे तो स्कूल में पढ़ने आ रहे, बच्चा ही तो केंद्र है, बाल केंद्रित में आप बच्चे को ही अनदेखा कर रहे हो तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं है आगे, क्योंकि इसने यहीं पर अनदेखा करके गलत कर दिया। विद्यार्थियों के सामाजिक संदर्भ को अनदेखा कर देना चाहिए, ये भी एकदम गलत। हमको तो बल्कि रिस्पेक्ट करना है उनकी।
विद्यार्थियों के सामाजिक संदर्भ के प्रति विचारशील होना चाहिए और नए ज्ञान के निर्माण को अनदेखा करना चाहिए। वाह, मतलब नए ज्ञान को ही अनदेखा कर दो, ये भी एकदम गलत। हमको कभी भी बच्चों की किसी भी चीज़ को अनदेखा नहीं करना है, इतना याद रखना। विद्यार्थियों की भावनात्मक स्थिति के प्रति विचारशील होना चाहिए और नए ज्ञान के निर्माण पर ध्यान देना चाहिए। यस, बच्चे के जो इमोशनल कंडीशन है आपको उसके प्रति विचारशील हो और जो भी बच्चा नया निर्माण कर रहा है ज्ञान का, उस पर आपको ध्यान देना है। फोर सही है। चलिए अब ये कर लेते हैं। देखिए, अधिगम असहायता मतलब हेल्पलेसनेस, कल मैंने आपको बताया भी था, जो हेल्पलेसनेस फील करते हैं ना, वैसे अधिगम असहायता से जूझते विद्यार्थी योग्यता का एक ऐसा दृष्टिकोण रखते हैं, क्योंकि जो हेल्पलेस का मतलब क्या होता है कि मतलब हम कुछ कर, पहले ही मैंने सोच लिया कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, CTET का एग्जाम मेरा नहीं निकलेगा, अगर मैं इसका रिजल्ट खराब आएगा, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो योग्यता का एक ऐसा दृष्टिकोण, ये कैसा दृष्टिकोण रखते हैं कि जिसमें मेहनत करके योग्यता में बढ़ावा ही नहीं किया जा सकता, कि आप चाहे CTET के लिए कितना भी पढ़ाई कर लो, आप इसकी मतलब इसमें पास नहीं हो सकते हो। ये सारी मेंटेलिटी, इसी को बोलते हैं असहायता। योग्यता के प्रति ऐसा दृष्टिकोण क्या कहलाता है? तो ऐसे को बोलते हैं एकल सत्व दृष्टिकोण, एकल या फिर सत्व। इसका इंग्लिश याद रखो, हिंदी में इसके हजार नाम हो जाते हैं। देखिए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एंटिटी व्यू, काफी अलग क्वेश्चन पूछा था इस बार, तो याद रखना। देखो इंक्रीमेंटल तो हो ही नहीं सकता, इंक्रीमेंटल का तो मतलब बढ़ोतरी होता है। मास्टरी ओरिएंटेड तो मैंने हमेशा बताया कि आप किसी चीज़ में मास्टरी हो जाइए, काफ़ी अच्छी चीज़ होती है। अब लर्निंग ऑप्टिमिस्ट, ऑप्टिमिस्ट का मतलब आशावादी, जो हमेशा पॉजिटिव सोचते हैं कि नहीं मेरा पास होगा, मैं मेहनत कर रहा हूँ, कर रही हूँ, हंड्रेड परसेंट पास हो जाऊंगी। बल ये एंटिटी व्यू का मतलब ना एकल व्यू रख लेते हैं ये लोग, सत्व दृष्टिकोण, कि बस हम चाहे कुछ भी कर लें हम पास नहीं हो पाएंगे। तो ऑप्शन नंबर पहला सही है, एंटिटी जिसे बोलते हैं। काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं इस बार, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। आप लोगों को लाइक, आप लोगों का लाइक बहुत कम होता है, मतलब चार पाँच हज़ार लोग देख लेते हैं और लाइक बस दो सौ होता है, तो इस चीज़ से थोड़ा सा बुरा लगता है कि मतलब इतनी मेहनत कर रही हूँ लेकिन लाइक नहीं आ रहा है ना, आप लोग शेयर करते हो। अधिगम के लिए एक सहायक, एक सहायक वातावरण पैदा करने हेतु यह महत्वपूर्ण है। अब सहायक वातावरण का मतलब क्या होता है, जहां पर एक ब-, जो सारे बच्चे हैं वो एक दूसरे की हेल्प करें, एक दूसरे से सीखें, तो ये महत्वपूर्ण है क्योंकि विद्यार्थियों की रुचियों का अनदेखा करें, ये तो अभी गलत, गलत हो गया, अभी मैंने बताया अनदेखा करना ही नहीं है। विभिन्न हिस्सेदार, देखो एक बच्चे के डेवलपमेंट में उसका, उसके माता पिता, उसके टीचर्स और जो उसके क्लासमेट होते हैं ना, उनके बीच में संप्रेषण होना चाहिए, बातचीत होती रहनी चाहिए, तभी बच्चे सीखते हैं। आपको पता है यही तो सब हैं सिखाने वाले, ये सहायक वातावरण यही तो है कि जहाँ पे बच्चे को मम्मी पापा से भी सपोर्ट मिल रहा है, सभी से मिल रहा है। बहुत सख्त, कठोर और सत्तावादी अध्यापकों को नियुक्त करें। अच्छा, जो बच्चों को बस मुर्गा बना दे, मार पीट दे, बाहर निकाल दे, ये तो एकदम गलत है। पढ़ाने के लिए मानकीकृत, मानकीकृत याद रखना, कहीं पर भी आए तुरंत गलत कर देना। नेगेटिव टैग वर्ड है, जो कि आगे आपको मैं बताऊंगी टैग वर्ड्स, जो कि CTET को क्लियर करने के लिए ना सबसे बेस्ट ट्रिक होता है टैग वर्ड। तो ऑप्शन नंबर दूसरा इसमें सही हो जाता है।
चलिए अब ये हमारा लास्ट क्वेश्चन, और आज जितने लोग भी देख रहे हैं ना, प्लीज आप जरूर इसको लाइक करो और शेयर करो। चलिए ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कारक जो है वो विद्यार्थियों के प्रभावशाली और अर्थपूर्ण अधिगम में सहयोग नहीं करता है। गलत वाला, नेगेटिव वाला बताना है, क्योंकि बच्चे के ज्ञान की बात हो रही है जहां पर बच्चे कुछ सीखें, बट कह रहा है कि सहयोग नहीं करता है। बाल केंद्रित तो ऑब्वियस ही बात है, हम तो बाल केंद्रित पे ही फोकस करते हैं। अधिगम की सार्वभौमिक रूपरेखा जो यूनिवर्सल हो, ये भी काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ है। आपने देखा टैग वर्ड जो मैंने आपको बताया, मानकीकृत, तुरंत पकड़ लोगे आप, यही नेगेटिव टैग वर्ड होता है, यही सही है, क्योंकि नहीं वाला पूछा था और यही नहीं है, ये नहीं होना चाहिए। मानकीकृत का मतलब होता है ना स्टैंडर्डाइज कर दिया आपने, मतलब हर एक बच्चे बच्चे के लिए सब कुछ फिक्स कर दिया। अब बच्चे का मेंटल लेवल सब कुछ अलग होता है, तो आप फिक्स कैसे कर सकते हो। अध्यापन का संरचनावादी, ये तो बहुत अच्छा है, संरचना कंस्ट्रक्ट कर रहा है बच्चा, तो ऑप्शन नंबर तीसरा हमारा सही है। चार बजे आपकी ईवीएस की क्लास होती है, तो आप लोग वो जरूर देखें। सुबह दस बजे आप सभी की मैथ की भी क्लास होती है। बाकी हम बहुत बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे कि आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.